इस तरह से सरकार बदलती है तो पूरी विवस्था बदल जाती है पूरी नीती बदल जाती है हर सरकार की एक अपने काम करने के पोलेसी होती है कि वो किस एरिया को अपना पोलेसी बना रहे हैं कि डिवलप्मेंट को लेकर चल रहे हैं कि नहीं लेकर अभी बहुत तगड़ा आपने दम पर लिये हूं आपने दमेलन ऊला कि ओम पर लिये हूं इयास अक हुआ सभाओ ओम पर लिये हूं आपने दिस्पोपőगा पर लिये हूं ो normaal इसी प्रिति बनाई है तरह यहादी पुटया रहा है सिसी प्रिति फ़ला है पर देर सी केट लगा लेक्ट है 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 अट जब यह नाख भूल है खक सरी समय तो इला देता है यादी सब्सक्राइब करणा करना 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 तुं करना सार भी भी सार भी भी सार तो एक लोगतंद्र की खुफसूरती है कि आपको बहुमत में आना आपको सरकार बनाना लेकिन आम लोगों पर इसका बड़ा एफेक्ट पड़ता उनका जो वोटिंग था उनका जो मतलब अपना सेलेक्शन व्यूस था उन्हों जो जिस पराड़ी से द्रफ लोगों चुन रहे थे निति यह किस तरह से अपने पॉले simplest है हर पाना politि geven डिवखे को लेके चल रहे हैं कि नहीं लेकर चलने लेकिन आम जनता के हिसाब से अगर मेरा विचार रहेगा तो सरकार जो भी हो मैं तो यहीं चाहूंगा कि सरकार से एक सल कॉलेशन गवर्मेंट में रोजगार के उपर युवाव के लिए काम की थी वह काम होनी चाहिए और दुसरा ब बहुत ऐसा विवस्ता नहीं है तो केंदर सरकार आप जैसे गवर्मेंट बना चुकी है तो अब इस विचार के उपर उनका विचार रहना चाहिए कि हम लोगों को स्पेशल स्टेटस दी जाए और दूसरी बात की रोजगार के उपर जो भाव है सरकार जिस तरह से काम की थ भी ठीक है अब जैसे ही सरकार बदलती है तो लोग के मनें बस एक सवाल होता है कि अब जैसे दा रही ती बिहार में वैसे आएगी कि नहीं continue यह सवाल होता है क्योंकि कॉलिशन होता है अलग-अलग राजनीतिक दल का तो दल के साथ उसी तरह से काम हो पाएगा कि नहीं होएगा student के मन में भी सवाल रहता है उसके बाद आपको जो unemployed हैं उनके लिए भी यह सवाल बना रहता है कि क्या उसी क्योंकि से काम करेगी सरकार कि नहीं करेगी कि अब किसी और तरह का प्रेशर बनेगा जैसे कि आपने देखा कि जैसे ही सरकार बदली तो दोनों जो पहले coalition government थी उन्होंने अपना-पना एड़ दिया कि ये काम हमने करवाया ये काम हमने करवाया अब जनता को ये फैसला करना होता है कि काम कैसे हो रहा था अब ये सवाल बना रहता है कि अगर उन्होंने करवाया था तो अब तो coalition अलग है अब आएगी कि नहीं वेकेंसी ये सवाल जनता में बना रहता है यह एक के पॉलिटिक्स का एक नुकसान जो है सीधा सिधी जनता पर होता है उनके लिए सवाल मनशा बनी रहती है जो काम जैसे हो रहा था वो होगा कि नहीं इस तरह का दुविधा सिर्फ वहां तो आप तो सरकार बना लिया लेकिन जनता के मन में क्या यह जनता की परिशानी के लिए आप कितना सोच रहें कितना तातपर हैं यह इस चीज़ का तो नहीं हो पाता ना जनता पर आप विश्वास कैसे अपना जताईएगा नितीश्त कुमार जो भी है आप पर पांस साल क्यों नहीं आप रह पार रहे हैं एक पार्टी के साथ बार से नौकरी आ रही थी बिहार में आने चाहिए इवाओं को जैसा मौका मिल रहा था मिलना चाहिए कार परगती पे था बिहार का वो वो कंटिनी होता रहना चाहिए पाटी कोई भी रहे मुद्दा जो है ग्रॉंड लेवल की जो राजनिती वो जरूर होनी चाहिए मेरा मानन जनता को कि वो ऐसा है कि बार बार एक परभावी नेता यह नौवी बार शपत लिये से विशांघ की राजनित की लोस तो ही इसके साथ जनता को नखसाने बिहार के पास अपना एक ऐसा मजबूत सीम नहीं है जो पांस साल कंटिन्यू कर सके हमने देखा कि पिछली गवर्मेंट जो है 15 साल कंटिन्यू की हमने देखा कि नुकसान भी वा उसका और अभी जो है आपको जब मौका मिल रहा है आप वर्किंग मिनिस्टर बनके आए हैं सीम की तरह आपको लोग देख रहा तो पीर आप ऐसी घटना क्यों कर देते किस तरह का आपके ओपर प्रेशरे यह आपके लोगों के ऊपरarak्रेशर है जो आप जो है इस तरह का डिसीजन ले लेते हैं में थीक है जिसकेसादर पांस साल पूरा किजिस पिर आप बीकbersन दार में छोड़के जनता का पूरी तरह से विश्वास ब्रेक करके आपके पास क्या मजबूरी होती जनता वो जानना चाहती है कि उसके बाद आप अपनी प्रोड़क्टिव पॉलेटिक्स तो जादा अच्छा है जिसमें जनता का विश्वास बने फ्लोर टेस्ट में इंडिये की फिर से वापसी हुई है इसे जनता को फाइदा होगा फाइदा इसलिए होगा क्योंकि डवल इंजन की सरकार एक फिर से बिहार को मिला है बात करते हैं कि रोजगार मिला है लोगों काफी सीटे आई है इसमें लेकिन रोजगार सिर्फ पड़े लिखे लोगों के लिए उनके लिए भी संबब होना चाहिए जो बिहार में फैक्ट्री लगाने का काम करें हमें उमीद है कि एंडिये डबल इंजन की सरकार में लोग में लिखे के लिए तो रोजगार का काम उस सरकार में भी हुई लेकिन इस सरकार में हम उमीद जताते हैं कि डबल इंजन की सरकार में केंद्र की जो विशेश पैकेज बिहार को मिलेगा यह उमीद हम लोग को है और बिहार में डबल इंजन की सरकार की ही जरूवत है ताकि फेक्टरी पर भी काम हो और हम लोगों जनता कि इतने लोगों उनको भी फाइदा मिले। विधान सभा में फ्लो टेस्ट था अस्टीकर के उप पास विजिया है। किस रूप में देखते हैं सभाब। एक सो पचीस उनके एगेंस्ट गया है स्पीकर के। देखिए ये डेवल इंजन के सरकार जब बिहार में आगी जैसे पहले डेवलप्मेंट हो रही थी। अब मुझे आसा है कि बिहार का विकास स्यों मुखी भीकास बहुत अच्छे ढंक से होगा। मुझे याद है लगभग दो हजार उनीस या बीस में एक गया में मीटिंग हो थी सहानावाज होसेन साहब उष्ण उद्धोग मंत्री थे वियार के एक बहुत बड़ा गया में उद्धोगी कहब बनाने की बात आई थी। कि सत्रो सो एकड़ जमीन में पूरा इंडिस्ट्रेल एरिया बनने की बात आई थी। यह सब गठबंदन महा गठबंदन के सरकार आने के बाद में सारी चीजे ब्रेक हो गए उसका विकास का कोई काज हुआ नहीं फिर मैं सुना हूं कि उस पर फिर चर्चा फिर सुरू ही ह और इसमें जो विकास पहले के दस सालों में बहुत अच्छे ढंग से नीतिज सरकार ने की थी। इधर के कालों में वो कभी दर उधर जाने से इसका विकास में बहुत बाधा पड़ी है। और धिरे-धिरे कुछ क्राइम भी मढ़ना सुरू हो गया था और फिर से वो अभी पूरे रूप से तो जंगल राज नहीं आपाई थी मगर उसका रूप लेना सुरू कर दिया था इसलिए बहुत अच्छा हुआ है बहुत अच्छा हुआ है बहुत अच्छा हुआ है यहार की बिकास के लिए बहुत अच्छा हुआ है अब फ्लोर टेस्ट इसके बाद होने झाल झाल झाल